जय हिंद, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, ट्रिपल सी जनवरी फरवरी 2023 एग्जामिनेशन की आज तीसरी क्लास है, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी के साथ हम डिस्कस करेंगे। प्रीवियस में दो क्लासेस मैंने कराई हैं, अगर आपने उस क्लास को अटेंड नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी प्लेलिस्ट की लिंक दे दूंगा, वहां से आप उन दोनों क्लासेस को अटेंड कर लीजिएगा। दोनों क्लास आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, ट्रिपल सी एग्जाम को देने से पहले आप सभी लोग abhay excel computer को विजिट कर लीजिए और यहां पर आपको मिलेगी ट्रिपल सी की एक कंप्लीट महामैराथन क्लास। उस क्लास को देखना आप मत भूलिएगा, क्योंकि वह एकमात्र क्लास कराएगी आपको ट्रिपल सी क्लास, तो इस क्लास को जरूर देख लीजिएगा। अगर आप ट्रिपल सी का कंप्लीट क्रैश कोर्स अटेंड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अटेंड कर सकते हैं, जिस पर प्रेजेंट टाइम पर हम 50% का डिस्काउंट दे रहे हैं। यहाँ पर आप coupon code abhay excel apply करेंगे तो यहाँ पर 50% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, जहां से आप ट्रिपल सी का complete crash course, chapter wise content, chapter wise MCQ, e books, एक कंप्लीट पैकेज यहां से आपको मिल जाएगा, तो इसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ आप ट्रिपल सी का मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो यहां से आप ट्रिपल सी का मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दे सकते हैं और ट्रिपल सी की ई बुक भी आपको यहीं पर मिल जाएगी। तो आप कंप्लीटली पैकेज के लिए abhayexcel डॉट कॉम को विजिट करिए, क्रैश कोर्स अटेंड करिए, मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री में अटेंड करिए और ई बुक्स को डाउनलोड करिए, अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है abhay excel की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन है, एनआईसी द्वारा भूमि अभिलेखों के कंप्यूटरीकरण को व्यापक रूप से किस रूप में जाना जाता है या किस नाम से जाना जाता है? भूमि, जमीन, सी एल आर एस या नन ऑफ दिस। इन सभी क्वेश्चंस को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। मतलब भूमि अभिलेखों, मतलब जो जमीन से संबंधित, लैंड से संबंधित अभिलेख हैं, उनको कंप्यूटरीकृत, है ना, मीन्स ऑनलाइन उनका सारा रिकॉर्ड रखने के लिए एनआईसी ने किसको डेवलप किया है? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमि। ठीक है, लैंड रिकॉर्ड के लिए एनआईसी ने भूमि को डेवलप किया गया है। जिस भी आप स्टेट से हैं उस स्टेट की अगर आपको लैंड से संबंधित रिकॉर्ड सर्च करने हैं तो आप सर्च कर सकते हैं। कैसे? Land record dot U P dot G O V dot in करेंगे तो यूपी की आ जाएगी। ऐसे ही कर्नाटका करनी है, कर्नाटका कर सकते हैं। मीन्स आपका जो वेबसाइट है उसका नाम क्या है? भूमि।
अब यहां पर एक और दिया गया है सी एल आर एस, इसका फुल फॉर्म क्या होता है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए एग्जाम में पूछ लेता है तो इसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटराइजेशन लैंड रिकॉर्ड सिस्टम। ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, स्पैम ईमेल का जवाब दिया जाना चाहिए। बताइए, स्पैम ईमेल का जवाब दिया जाना चाहिए। स्पैम का मतलब होता है कि जो अवांछित हो, जो हम नहीं चाहते लेकिन फिर भी आए। जैसे कि कोई भी है अपनी कंपनी का विज्ञापन कर रहा है, लगातार आपको मैसेज भेज रहा है, तो वह कहलाता है स्पैम मेल। ठीक है, जो आपकी बिना अनुमति के आए वो स्पैम मेल कहलाते हैं और इसका जवाब दिया जाना चाहिए तो बिल्कुल गलत है। ठीक है, यह आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क में मर्ज सेल कमांड किस मेनू में उपलब्ध होता है? फॉर्मेट, स्टाइल, सीट या फिर एडिट? बताइए। मर्ज सेल फॉर्मेट में, स्टाइल में, सीट में या फिर एडिट में? मर्ज सेल का मतलब क्या होता है? जब आप एक से अधिक सेल को मिलाकर एक सेल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए मर्ज सेल का उपयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए दो सेल या तीन सेल या 10, 15, 20, 50 सेलों को एक सेल में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए मर्ज सेल का उपयोग करते हैं। और लिब्रे ऑफिस कैल्क में फॉर्मेट मेनू के अंतर्गत आपको मिलता है मर्ज सेल का ऑप्शन। अब next, DEV directory contains. DEV directory क्या शामिल करती है? डिवाइस के ड्राइवर्स को, डिवाइस फाइल्स को, kernel modules of device drivers या नन ऑफ दीज। बताइए डीवी डायरेक्टरी में क्या शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, डिवाइस की फाइल्स यहां पर सम्मिलित हैं। अब next, Libre Office Writer document में फुटर इंस्टॉल करने के लिए आवश्यक क्रम कौन सा है? मीन्स लिब्रे ऑफिस राइटर में अगर आप फुटर लगाना चाहते हैं तो उसके सही स्टेप के सीक्वेंस क्या हैं? इंसर्ट फुटर फिर default style, insert footer, insert header and footer then footer then default style या insert header and footer then footer. बताइए। तो फुटर आपको यूज करना है तो सबसे पहला काम आपको जाना है कहां पर? इंसर्ट मेनू के अंतर्गत। देन वहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा कंबाइंड में हेडर एंड फुटर का। आपको सिर्फ फुटर का ऑप्शन नहीं मिलेगा, हेडर एंड फुटर एक साथ वहां पर दिया गया है। तो इंसर्ट पे जाना है, हेडर एंड फुटर पे जाना है, देन फुटर पे क्लिक करना है, देन डिफॉल्ट स्टाइल पर क्लिक करना है, तो आपका फुटर वहां पर आ जाएगा। ऑप्शन थर्ड इज राइट। अब नेक्स्ट, GSM full form, what is the full form of GSM? Global system for mobile, global service for mobile, gold system for mobile या नन ऑफ दीज। बताइए जीएसएम का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल, याद रखिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कितने भारतीय बैंक स्विफ्ट नेटवर्क से जुड़े हैं? बताइए कितने भारतीय बैंक स्विफ्ट नेटवर्क से जुड़े हैं? स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। तो इसका फुल फॉर्म होता है society for world wide interbank financial telecommunication, ठीक है। यहां पर पूरी स्पेलिंग लिख देते हैं, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Society for world wide internet sorry interbank financial telecommunication, ये होता है स्विफ्ट का फुल फॉर्म। और कितने भारतीय बैंक स्विफ्ट कोड से संबंधित हैं, लिंक हैं, जुड़े हैं, तो राइट आंसर इसका है नाइनटीन, उन्नीस बैंक ऐसे हैं। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क में दो दशमलव मुद्रा प्रारूप विकल्प का उपयोग करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट की उपयोग की जाएगी? Which of the following shortcut key would be useful to use the two decimal currency? मतलब टू डेसिमल करेंसी फॉर्मेट अगर आपको चाहिए लिब्रे ऑफिस कैल्क में तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option first, control plus shift plus dollar. इससे टू डेसिमल करेंसी फॉर्मेट आपका अप्लाई हो जाएगा। बहुत सारे फॉर्मेट मिलते हैं। जब लिब्रे ऑफिस का मैंने कंप्लीट ट्यूटोरियल कराया था तो वहां पर इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन करके बताया था। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट कर लीजिएगा, वहां पर प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी triple C complete course in Hindi की, वहां पर सारे वीडियोस आपको एक सीक्वेंस से मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट, सर्च इंजन केवल दस्तावेजों की खोज करता है, ट्रू या फॉल्स? बताइए, क्या सर्च इंजन सिर्फ और सिर्फ दस्तावेजों की खोज करता है? तो गलत है। सिर्फ डॉक्यूमेंट नहीं सर्च करता है, वो प्रत्येक चीज को सर्च कर देता है। जो भी आप सर्च करना चाहते हैं वो आपको अवेलेबल करा देगा। अब नेक्स्ट, यूआरएल में अधिकतम कितने अक्षर हो सकते हैं? 63, 155, 127 या 255। यूआरएल, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यूआरएल का full form uniform resource locator, ठीक है ना। क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यह क्या है? एक वेब एड्रेस है, है ना, वेब रिसोर्स है, ठीक है। यह सबसे पहले कब पब्लिश किया गया यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो 1994, कब? 1994 में सबसे पहले पब्लिश किया गया था, ठीक। इसके ऑथर कौन है? तो इसके ऑथर कौन है? टिम बर्नर्स ली हैं। कौन है? टिम बर्नर्स ली, नोट कर लीजिएगा, ठीक। अब यूआरएल में कितने अक्षर हो सकते हैं? तो राइट आंसर इसका 255, इतने कैरेक्टर्स उसमें हो सकते हैं। इसका डोमेन क्या है? तो डब्ल्यू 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 है, मींस वर्ल्ड वाइड वेब है। अब नेक्स्ट, सिंगल कैरेक्टर को हटाने के लिए वीआई एडिटर द्वारा निम्न में से किस कमांड का उपयोग किया जाता है? ए, जेड, एक्स या फिर वाई। सिंगल कैरेक्टर को हटाने के लिए वीआई एडिटर में कौन सा कमांड उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, एक्स का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, मैसेंजर एड्रेस बुक में ईमेल एड्रेस संग्रहित करने की अनुमति नहीं देता है। Messenger does not allow storing email addresses in the address book, true या फॉल्स? तो यह बिल्कुल आपका गलत है, ऑप्शन सेकंड इज राइट। अब नेक्स्ट, बैजूस के फाउंडर कौन है? बताइए, who is the founder of Byju's? Byju's Ravindranath, Byju Raveendran, Marco Boris या नन ऑफ दीज। ये क्या है आपकी एक एजुकेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है, है ना। फटाफट बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर, कौन है इसके डेवलपर, कब डेवलप किया गया? तो इसके डेवलपर हैं बैजू रविंद्रन, ठीक है, ऑप्शन बी इज राइट। कब डेवलप किया गया? तो 2011 में, ठीक है, 2011 में इसको डेवलप किया गया था, ठीक है। इसके सीईओ कौन है? तो बैजू रविंद्रन ही है। इसके अलावा दिव्या गोकुलनाथ भी इनके साथ में लगकर, मीन्स आप एक हिसाब से देखें तो को पार्टनर के रूप में कार्य कर रही हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट, मल्टी यूजर एक जेनरिक टर्म होता है जो दो या दो से अधिक सीपीयू को एक सिंगल कंप्यूटर सिस्टम में प्रयोग के लिए बनाया जाता है। Multi user is a generic term for the use of two or more CPUs in a single computer system. True या फॉल्स? मल्टी यूजर बताइए, दो या दो से अधिक सीपीयू को एक सिंगल कंप्यूटर सिस्टम में प्रयोग के लिए होता है, तो ये गलत है। ऑप्शन बी इज फॉल्स। अब नेक्स्ट, बुलियन डाटा प्रकार सेल में किस प्रकार के वैल्यू की अनुमति है? True or false, log data, string या reference of cell. Boolean data, तो यहां पर इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ट्रू या फॉल्स। यहां पर दो कंडीशन, ट्रू या फॉल्स, जैसे यस और नो, है ना। अब नेक्स्ट, गंतव्य ईमेल सर्वर का पता लगाने के लिए डीएनएस महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बताइए, DNS plays an important role in locating the destination email server row. True या फॉल्स? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीएनएस का फुल फॉर्म क्या है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में पूछा जाता है कि डीएनएस का फुल फॉर्म क्या है, तो डीएनएस का फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम। ठीक है, तो बताइए फटाफट यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो डीएनएस का काम क्या है? डोमेन नेम सिस्टम, तो राइट आंसर इसका ट्रू। अब नेक्स्ट, डिजिटल लॉकर के लिए कौन सा स्टेटमेंट गलत है? बताइए। Digital document, it is not secure, digital file या लीगल डॉक्यूमेंट लाइक ओरिजिनल। कौन सा स्टेटमेंट गलत पूछा है? तो भाई डिजिटल डॉक्यूमेंट है, बिल्कुल सही बात है। डिजिटल फाइल सही बात है। लीगल डॉक्यूमेंट लाइक ओरिजिनल, जैसे ओरिजिनल वैसे ही ये भी लीगल है, कोई दिक्कत नहीं है। इट इज नॉट सिक्योर, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि डिजिटल लॉकर में जो भी आप डॉक्यूमेंट रखते हैं वो बिल्कुल सिक्योर है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब नेक्स्ट, आईसीक्यू का मतलब आईसीक्यू है, बताइए। आईसीक्यू का मतलब आई सीक यू है। तो आईसीक्यू एक नया क्रॉस प्लेटफॉर्म है, किसका? इंस्टेंट मैसेजिंग का है। किसका? इंस्टेंट मैसेजिंग का एक क्रॉस प्लेटफॉर्म है आईसीक्यू, ठीक है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं आईसीक्यू।
कब डेवलप किया गया? 1996 में, है ना, 1996 में यह डेवलप किया गया था और 2010 में एओएल ने इसको बॉट कर लिया था, ठीक है, सॉरी एओएल ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में बॉट किया और मेल डॉट आर यू ग्रुप ने 2010 में इसको खरीद लिया है। अब राइट आंसर इसका ऑप्शन फर्स्ट ट्रू। अब नेक्स्ट, आरएमडीआईआर कमांड का क्या मतलब है? फाइल को डिलीट करना, डायरेक्टरी को डिलीट करना, बोथ या none of these. RMDIR. Triple C exam में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित कई सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसीलिए हमने जो 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ई बुक दी है उसमें उसका भी कंप्लीट सेक्शन दिया गया है, जिससे आप ट्रिपल सी एग्जाम को आसानी से टॉप कर सकें। तो आरएमडीआईआर कमांड का उपयोग है रिमूव द डायरेक्टरी, है ना, जिस भी डायरेक्टरी को आप रिमूव करना चाहते हैं आरएमडीआईआर की मदद से आप डायरेक्टरी को रिमूव कर सकते हैं, मीन्स डायरेक्टरी को डिलीट करना या रिमूव करना। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस कैल्क स्प्रेडशीट में एक कॉलम के लिए आपके द्वारा निर्धारित की जाने वाली न्यूनतम चौड़ाई क्या हो सकती है? बताइए। लिब्रे ऑफिस कैल्क स्प्रेडशीट में अगर आप एक कॉलम की विड्थ को मिनिमम कितना कर सकते हैं? 0.03 सेंटीमीटर, 0.2 सेंटीमीटर, 0.1 सेंटीमीटर या 0.0 सेंटीमीटर। बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट 0.03 सेंटीमीटर। अब नेक्स्ट, स्निफिंग का उपयोग डॉट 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 फिंगरप्रिंट के लिए किया जाता है। Scan, passive banner grabbing, active attack या पैसिव अटैक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पैसिव अटैक, ठीक है, ऑप्शन डी इज राइट। अब नेक्स्ट, जीयूआई में मुख्य मेनू सिंगल वर्ड प्रयोग करती है मेनू आइटम के लिए। Main menu in GUI use single word for menu items. GUI का मतलब क्या है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। बताइए क्या होगा यहां पर इसका राइट आंसर? तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, कैश एक ऐसा प्रोग्राम है जो वेब सर्वर के डाटा को वेब ब्राउजर में भी सेव कर देता है, ट्रू या फॉल्स? कैश।
तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर आपके वेब सर्वर का डाटा वेब ब्राउजर में सेव कर देता है, है ना। इसीलिए हमें टाइम टू टाइम अपने वेब ब्राउजर का जो भी कैश है उसको क्लियर करते रहना चाहिए। जो आपका फर्जी का डाटा है उसे भी आपको क्लियर करते रहना चाहिए ताकि स्टोरेज फुल ना हो। अब नेक्स्ट, निम्न को क्रम में लगाइए। टाइटल बार, स्टेटस बार और स्टैंडर्ड बार, इन तीनों का सीक्वेंस क्या है? मीन सबसे पहले क्या होगा, फिर क्या होता है और फिर क्या होता है। तो देखिए सबसे पहले स्टेटस बार नहीं होता, फिर टाइटल बार नहीं, ये सीक्वेंस गलत है। पहले स्टैंडर्ड बार भी नहीं होता है, हाँ पहले टाइटल बार होता है लेकिन टाइटल बार के बाद स्टेटस बार नहीं होता। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, पहले title bar, then standard tool bar, then status bar. Status bar क्या करता है? पेज के स्टेटस को बताता है कि भाई हम प्रेजेंट टाइम पर कौन सा पेज यूज कर रहे हैं, हमारे पेज में कितने कैरेक्टर्स हैं, कितने वर्ड हैं, विदाउट स्पेस कितना है, विद स्पेस कितना है, है ना। वहीं पर आपको जूम इन जूम आउट का सेक्शन मिल जाता है। तो स्टेटस बार में ही आपको ये सब कुछ शो करता है। डॉक्यूमेंट का कौन सा व्यू यूज कर रहे हैं ये भी आपको वहीं से मिल जाता है। टाइटल बार में क्या है कि आपको फाइल का नाम और प्रोग्राम का नेम प्रदर्शित करता है, ठीक है। अब ऐसे स्टैंडर्ड में आपको सारे टूल बार्स मिल जाते हैं। अब नेक्स्ट, एचटीएमएल एक ऐसा ब्राउजर है जो अपने आप नेट से कनेक्ट होकर फाइल को डाउनलोड करता है। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? क्या एचटीएमएल एक ऐसा ब्राउजर है जो अपने आप को नेट से कनेक्ट करके फाइल को डाउनलोड करके लोकल स्टोरेज में सेव कर देता है? एचटीएमएल का मतलब क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, या सिर्फ और सिर्फ एक लैंग्वेज है, ना कि कोई वेब ब्राउजर। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी फॉल्स, बिल्कुल गलत है, ठीक है। याद कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेब पेज की नींव किस लैंग्वेज को कहा जाता है? बताइए, वेब पेज की नींव किस लैंग्वेज को कहते हैं? तो एचटीएमएल को ही वेब पेज की नींव कहा जाता है। एचटीएमएल का उपयोग करने के लिए आपको चाहिए क्या? एक टेक्स्ट एडिटर प्रोग्राम, और उसको देखने के लिए चाहिए एक वेब ब्राउजर, है ना। यहां पर आप ये काम कर सकते हो। तो ये थे आज की क्लास के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर यह क्लास आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और वीडियो के नीचे 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिंक है, उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। एग्जाम से पहले abhay excel computer की CCC की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा और साथ ही साथ लिब्रे ऑफिस की महामैराथन क्लास को भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है।
अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको ये सब कुछ मिलता रहे जो भी चैनल पर अपडेट होता है। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।